दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल RN institute Allahabad में। दोस्तों आज हम बात करेंगे number system और number system की अगली श्रृंखला में आज हम आपसे बात करने वाले हैं योगफल पर आधारित प्रश्न। आप यहाँ योगफल हमने लिखा है, आपके मन में कहीं ये तो नहीं उठ रहा है कि सर आप जोड़ को बताने वाले हैं, तो बिल्कुल नहीं, जोड़ तो हमारा है ही, लेकिन उस पे आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं हमारी चर्चा उस पर है। ऐसा नहीं है कि हम पाँच दो सात आपको इस तरह जोड़ना बताएंगे, वो आप जानते हैं, ठीक। तो चलिए हम आपको शुरू करते हैं। देखिए ये जो हमारा लेक्चर है वो आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम एक भी क्वेश्चंस छोड़ेंगे नहीं। योगफल पर आधारित प्रश्न, इसमें हमारे कई पार्ट आते हैं, हम बताते हैं कि आपको हम कौन-कौन सा पार्ट इसमें कराने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, इसमें पार्ट हमारा पहला है जो हम आपको बताएंगे कि प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न। प्राकृतिक, प्राकृतिक संख्या के योग, योग पर आधारित, आधारित प्रश्न क्या है? प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न। ये हम सिर्फ आपको आज बताएंगे, थोड़ा सा इस पे फोकस करेंगे, बट इसका जो रूल और नियम होगा हम अपने अगले लेक्चर में बताएंगे। ये आज हम सिर्फ इस पे बताएंगे कि प्राकृतिक संख्या के योग पर, इसके आगे जो भी होगा हम आपको कल बताएंगे। तो अगला क्या हमारा है, दूसरा हमारा है, पहला हमारा है प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न, और दूसरा है सम संख्या, दूसरा हमारा है सम संख्या के योग पर आधारित प्रश्न। सम संख्या, सम संख्या के योग पर आधारित प्रश्न क्या है? सम संख्या के योग पर आधारित प्रश्न हमारा है। चाहे आप यहाँ लिखेंगे समधन पूर्णांकों के योग पर आधारित प्रश्न, चाहे आप लिखेंगे कि सम संख्या के योग पर आधारित प्रश्न। अच्छा, इसमें हमारा अगला क्या कहता है, तीसरा हमारा क्या है कि विषम, विषम संख्या के योग पर आधारित प्रश्न आप लिख लेंगे आगे। इसमें भी आप लिख सकते हैं कि विषम धन पूर्णांकों के योग पर आधारित प्रश्न, आप इसे इस तरह लिख सकते हैं। अच्छा, अगला हमारा क्या है कि भिन्नों के योग पर आधारित प्रश्न। तीसरा और चौथा भिन्नों, भिन्नों के योग, योग पर आधारित प्रश्न, भिन्नों के योग पर आधारित प्रश्न। हमारा अगला क्या है कि वर्गों के योग पर आधारित प्रश्न, तीसरा, उसके बाद चौथा, पांचवा, वर्गों, वर्गों के योग पर आधारित प्रश्न। ये हमारा पांचवा लेक्चर होगा। ठीक, चलिए अब इसके आगे क्या है, घनों के योग पर आधारित प्रश्न, छठवां है घनों, घनों के योग पर आधारित प्रश्न। इसके बाद हमारा सातवां क्या है, अगर आप सातवां लिखना चाहें तो बीजीय गणित, बीज गणित सूत्र और उनका योग। सातवां लिखेंगे बीज गणित, बीज गणित, बीज गणित और उनका योग, गणित और उनके योग, योग पर आधारित प्रश्न आप लिखेंगे। और हमारा लास्ट होगा मीन्स आठवां अन्य। इसका मतलब क्या है, ये सारा क्वेश्चंस हम मिला के आपको अन्य में बताएंगे। एक लेक्चर हमारा होगा, सारे क्वेश्चनों का मिक्स होगा। ठीक, इसी तरह से हम आज आपको बताने वाले हैं कि योग, योगफल पर आधारित प्रश्न हमारा आठ तरह से होंगे। और हमारा पहला होगा, सारे लेक्चरों पर हम अलग-अलग से चर्चा करेंगे, बट हम आज चर्चा करेंगे प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न आपके एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं। तो हम इसे इरेज करते हैं, हम सिर्फ आज बात करेंगे कि प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। चलिए अब हम इसे इरेज करते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। देखिए, प्राकृतिक संख्या के योग पर आधारित प्रश्न आपके परीक्षा में कैसे आते हैं। आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि इसमें हमारा जो है सवाल कैसे पूछे जाते हैं। तो हम आपको बताते हैं, आप इसमें एक फार्मूला लिखेंगे, वो फार्मूला आपको एकदम लास्ट आंसर तक लेके पहुंचेगा। आप सीधे-सीधे लिखेंगे कि यदि दो पदों के बीच का अंतर समान हो, यदि दो पदों के लिखेंगे, फार्मूला आप लिखेंगे, यदि, यदि दो पदों के बीच का अंतर, यदि दो पदों के बीच का अंतर समान हो तो योग बराबर, अंतर समान समान हो तो योग बराबर, योग बराबर। देखिए ये हमारा फार्मूला है, यदि दो पदों के बीच का अंतर समान हो तो ये हमारा फार्मूला क्या कहता है, आप लिखेंगे प्रथम पद प्लस अंतिम पद। यहाँ लिखेंगे आप प्रथम पद, प्रथम पद प्लस अंतिम पद, अंतिम पद, प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो, बटे दो करेंगे। और उसके बाद यहाँ आप जो है गुणे के रूप में लिखेंगे कुल पदों की संख्या, गुणे आप यहाँ लिखेंगे गुणे कुल पदों की संख्या, की संख्या, कुल पदों की संख्या आप सीधे सीधे लिख लेंगे। यही हमारा फार्मूला है। इसी फार्मूले पर हमारा हल होगा कि प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न हम कैसे ज्ञात करते हैं। तो चलिए इस पे हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है, आप यहाँ लिखेंगे कि एक से सौ तक के सभी समधन पूर्णांकों का, एक से सौ तक के सभी धन पूर्णांकों का योग, एक, एक से सौ तक सभी सम धन पूर्णांकों, पूर्णांकों का योग। इसी तरह से आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि एक से सौ तक के सभी समधन पूर्णांकों का योग क्या होगा। तो हमने अभी आपको फार्मूला बताया है प्रथम पद। प्रथम पद भैया मेरे आपका एक है, यहाँ प्रथम पद आपका एक है और उसके बाद लास्ट हमारा है अंतिम पद सौ है, आप यहाँ सौ लिखेंगे, बटे आप दो करेंगे। इसमें गुणे, अब बात आती है कि कुल पदों की संख्या हम कैसे ज्ञात करेंगे। आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि कुल पदों की संख्या हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो हमने कहा कि इसमें टोटल पद कितने हैं, टोटल पद आपके सौ हैं, टोटल पद तो यही सौ ही हमारे तो हैं। यही तो आपसे कह रहा है कि एक से सौ तक, एक से सौ तक अगर कह रहा है तो टोटल पदों की संख्या हमारी सौ होगी। ठीक, आप समझ गए। चलिए अब इसे आप कैसे हल करेंगे, यहाँ आप करेंगे दो और यहाँ आप काट देंगे, यहाँ पचास होगा। अब सीधे सीधे आपको कुछ नहीं करना है, आपको करना है सौ और एक सौ एक को आप जब जोड़ लेंगे तो एक सौ एक हमारा होगा और गुणे यहाँ पचास होगा। एक सौ एक गुणे पचास, जब इनको आप जोड़ेंगे तो यहाँ आपका निकल कर आएगा पाँच हज़ार पचास, यही आपका लास्ट आंसर निकल कर आ रहा है। ठीक, अब इसे आप समझ गए। अच्छा, इसमें और किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे अगर हम कहें आपसे कि एक से चालीस तक, एक से चालीस तक के सभी समधन पूर्णांकों का योग, एक से चालीस तक सभी समधन पूर्णांकों का योग आप कैसे ज्ञात करेंगे, तो आप क्या करेंगे। देखिए दोस्तों, गर्मी में आपको पढ़ाया जा रहा है, आपसे मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज़ हमारे वीडियो को इतना शेयर करें कि हमारा मोटिवेशन बढ़े, और आप कमेंट भी करें अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। ठीक, देखिए एक से चालीस तक सभी समधन पूर्णांकों का योग क्या होगा, इसे आप कैसे ज्ञात करेंगे, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा। ठीक, तो चलिए हम आपको बताते हैं कि भैया मेरे प्रथम पद हमारा क्या है। देखिए हम फार्मूला नहीं लिख रहे हैं, क्यों? क्योंकि फार्मूला हमने यहाँ लिखा हुआ है। आप फार्मूले पर तुरंत जाएंगे, यहाँ दो है, थोड़ा सा फिर से ये हमारा दो है, यहाँ आप फार्मूला लिखे हुए हैं, फार्मूले को ध्यान में रखते हुए इसे आप सॉल्व करेंगे। ठीक, चलिए प्रथम पद हमारा कितना है, एक है, उसके बाद प्लस अंतिम पद हमारा है चालीस बटे यहाँ दो करेंगे, उसके बाद कुल पदों की संख्या बाबू मेरे चालीस है, कुल पदों की संख्या चालीस है। एक बात बताएं, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बताएं। जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं, चलिए फिर से एक बार हम बताते हैं आपको, आप बहुत ध्यान से देखेंगे। देखिए हमने आपसे कहा कि एक से चालीस तक सभी समधन पूर्णांकों का योग आपसे पूछ रहा है। परीक्षा में आप बैठे हैं, सवाल आया है कि एक से चालीस तक सभी समधन पूर्णांकों का योग आपको बताना है। ठीक, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको ये फार्मूला याद होना चाहिए। अगर आपको फार्मूला नहीं याद है तो आप क्वेश्चंस को कर नहीं पाएंगे। ठीक, देखिए फार्मूला हमारा कहता है कि प्रथम पद प्लस अंतिम पद, मीन्स हमारा प्रथम पद एक है और अंतिम पद हमारा चालीस है और बटे दो है हमारा। ठीक, ये हमारा आपके विचार अगर उठ रहे हों कि सर आप दो ही क्यों कर रहे हैं, तो भैया मेरे फार्मूला होता है, हम फार्मूले में कुछ नहीं कर सकते हैं, ये हमारा सूत्र है, सूत्र के अकॉर्डिंग ही हम चलेंगे। जैसे एक गाय होती है, अगर खूंटे में बंधी है तो उस जितने क्षेत्रफल उसके रस्सी की होगी उसी के अंदर ही वो डांस करेगी या नाचेगी, कुछ भी करेगी। तो इसी फार्मूले के तहत हम बंधे हुए हैं, हम फार्मूले से अलग नहीं जा सकते हैं। तो प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो, यही हमारा फार्मूला है। गुणे आप करेंगे कुल पदों की संख्या, तो कुल पदों की संख्या हमारी चालीस है। यह हम बार-बार आपसे रिपीट कर रहे हैं। ठीक, तो आप, आप जब इसे हल करेंगे तो हल करने पर जब आप करेंगे दो एक के दो, और यहाँ 20 करेंगे। अच्छा, कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा कि सर आप इसे काट कैसे रहे हैं, ठीक, तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको इस तरह सीधे काटना नहीं आ रहा है तो भैया मेरे आप यहाँ 40 लिखेंगे, उसके बाद आप डायरेक्ट भाग कर देंगे 2 से। 2 से भाग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ बटे हमारा 2 है, ठीक, इसीलिए हम 2 से भाग कर रहे हैं। यहाँ आप करेंगे 2, यहाँ 2 हुआ, ये कट गया, सॉरी हाँ ये कट गया, यहाँ 4 आएगा, ये कट गया, यहाँ आप 0 बढ़ाएंगे, यहाँ भी आप 0 बढ़ा देंगे, ठीक। इसी तरह से इसे हम काटेंगे तो जब आप इसे काट देते हैं तो ये हमारा निकल कर आता है 20, और 20 निकलने के बाद 40 और 41, एक को जोड़ेंगे, 40 और 1 को जोड़ेंगे तो 41 होगा, और यहाँ प्लस का चिन्ह करेंगे, ठीक, सॉरी प्लस नहीं, यहाँ गुणे का चिन्ह करेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ गुणे का चिन्ह है, क्षमा चाहते हैं। उसके बाद यहाँ 20 होगा। जब आप बीस, चालीस, इकतालीस गुणे बीस करते हैं तो आपका निकल कर आता है 40 दूनी 80 मीन्स 800, और 800 में आप 20 जोड़ देंगे तो आपका सीधे सीधे आंसर निकल कर आएगा 820। यही आपका लास्ट आंसर निकल कर आ रहा है, ठीक। इसी तरह से क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे। अच्छा, ये तो अभी एक से दे रहा था, लेकिन कभी-कभी एग्जाम में देता है कि प्रथम दे देता है, ठीक, क्या देता है? प्रथम दे देता है, एक नहीं देता है। जैसे अगर कहे आपसे कि प्रथम 40, प्रथम 40 कहे तो भैया मेरे बात वही तो हुई हमारी, प्रथम तो एक ही है, प्रथम तो एक ही है। देखिए इतने अच्छे से समझाया जा रहा है, प्लीज़ बहुत अच्छे से आप देखिएगा और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर कहीं भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा। चलिए देखिए, अच्छा हम प्रथम वाले पे एक क्वेश्चन आपको बताते हैं, प्रथम से कैसे पूछा जाता है। अगर प्रथम की बात हो ही गई है तो विचार जरूर मन में उठ रहा होगा, ठीक। आपसे अगर कहे कि प्रथम, प्रथम पचहत्तर, प्रथम पचहत्तर तक सभी समधन पूर्णांकों का योग, प्रथम पचहत्तर समधन पूर्णांकों का योग, आप इसे तक हटा दीजिए, सभी समधन पूर्णांकों का योग तक हटा दीजिए, तक नहीं बैठ रहा है, ठीक। प्रथम पचहत्तर सभी समधन पूर्णांकों का योग, एक चीज आप कंफ्यूज मत होइएगा, हमने यहाँ प्राकृतिक संख्या लिखा है उससे आप कंफ्यूज मत होइएगा, मीन्स वही है जो यहाँ हम बात कर रहे हैं, ठीक। देखिए आपसे कह रहा है कि प्रथम पचहत्तर, हमने कहा है कि अभी अभी हमने बताया है एक से चालीस तक, एक से सौ तक, इस पे हमने अभी चर्चा किया। तो आप क्या करेंगे, इसे आप क्या इस तरह नहीं लिख सकते हैं, एक से एक से पचहत्तर। क्या इस तरह आप नहीं लिख सकते हैं? बात तो वही हुई एक से पचहत्तर तक या प्रथम, बात तो हमारी वही हुई। अच्छा, ऐसे भी हम लिख दे रहे हैं, लेकिन अगर एग्जाम में इस तरह से आ जाए तो आप कैसे करेंगे? बात अगर इसे जानते हैं तो ये भी आप जानते हैं, यही जो जो अर्थ ये है वही अर्थ ये भी है। ठीक, चलिए देखिए सूत्र हमारा क्या कहता है, प्रथम पद, तो हमारा प्रथम पद एक है, प्रथम पद एक है और अंतिम पद हमारा पचहत्तर है। बटे यहाँ दो करेंगे, गुणे आप करेंगे। अच्छा, इसमें पद कितने हैं आप बताएंगे, पद कितने हैं? हम बार बार पद की चर्चा कर रहे हैं, पद कितने हैं। आप कहेंगे कि हमारा लास्ट वाली संख्या जो होती है वही हमारी पद होती है, तो भैया मेरे यहाँ पद हमारे पचहत्तर हैं। ठीक, पद हमारे पचहत्तर हैं। अब आप क्या करेंगे, आप सीधे सीधे एक चीज़ देखेंगे, अभी अब हम काट रहे थे, दो को इससे काट दे रहे थे, क्या पचहत्तर दो से कटेगा? पचहत्तर दो से कटेगा। देखिए हमने विभाज्यता के नियम में बताया था कि हमारी दो से सिर्फ वही संख्याएं कटेंगी जिसके लास्ट में शून्य दो चार छः आठ अगर आते हैं तो वही हमारी दो से संख्याएं कटती हैं। अगर आप विभाज्यता का नियम नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, सीरियल वाइज वीडियो वहाँ पड़े हुए हैं, आप ज़रूर देखिएगा। ठीक, और हमने बहुत आसान तरीके से इस विभाज्यता के नियम को बहुत सरल ढंग से आपको समझाने का प्रयास किया है। देखिए हमने कहा आपसे कि क्या पचहत्तर दो से कटेगा, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं कटेगा। तो आप इसमें हल करने का तरीका क्या हो सकता है? आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर हमारा हल करने का नियम क्या हो सकता है। तो भैया मेरे आप यहाँ करेंगे पचहत्तर एक छिहत्तर बटे दो करेंगे गुणे पचहत्तर करेंगे, इस तरह कर दिए। अब आप बताएं क्या हमारा छिहत्तर दो से कट सकता है? विभाज्यता का नियम हमारा कहता है कि अगर किसी संख्या के लास्ट में जीरो दो चार छः आठ हो तो वो संख्याएं हमारी दो से पूर्णतः विभाजित होती हैं। तो ये हमारा दो से कट रहा है, ये आप काट देंगे, दो तिहाई छः, उसके बाद हमारा एक बचा दो आठ सोलह, अड़तीस दूना छिहत्तर होगा। आप गुणा कर लीजिए, दो आठ सोलह, दो तीन छः एक सात, हाँ अड़तीस दूना छिहत्तर होगा। अब निकल कर आया हमारा अड़तीस गुणे पचहत्तर बराबर, यहाँ आप लिखेंगे अड़तीस गुणे पचहत्तर, अड़तीस गुणे पचहत्तर। जब आप इनका गुणा करते हैं अड़तीस गुणे पचहत्तर का, तो भैया मेरे निकल कर आता है अट्ठाईस सौ पचहत्तर। अड़तीस गुणे पचहत्तर मीन्स कितना निकल कर आ रहा है, आप गुणा करके बताएंगे। गुणा करने पर हमारा आ रहा है अट्ठाईस सौ पचास, पाँच अठचालीस, हाँ अट्ठाईस सौ पचास, अट्ठाईस सौ पचास। यही हमारा लास्ट आंसर निकल कर आ रहा है। ठीक, बहुत अच्छी तरह से इसे आप समझ रहे हैं, बहुत ही स्लो मोशन में हम चल रहे हैं। अब बात करते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस पर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, जैसे अगर आपसे कहे हमारा अगला क्वेश्चन कि एक से बासठ तक सभी समधन पूर्णांकों का योग, एक से बासठ तक, एक से बासठ तक सभी समधन पूर्णांकों का योग अगर आपसे पूछ रहा है तो आप कैसे करेंगे भैया? आप बताएं। एक से बासठ तक अगर कह रहा है, क्या इस तरह नहीं कह सकता था कि प्रथम बासठ कह सकता था ना? इसी तरह से भी पूछ सकता था बाबू मेरे कि प्रथम बासठ, इस तरह से कह सकता था। ठीक, बट आपको आसान लग रहा है इसलिए हमने यहाँ इस तरह लिखा है। ठीक, अब इसमें फार्मूला हमने यहाँ लिखा है। फार्मूला हमारा कहता है कि प्रथम पद, क्या हमारा प्रथम पद आप जान रहे हैं एक है और अंतिम पद हमारा दो है। ठीक, सॉरी अंतिम पद हमारा बासठ है और इसमें हम बटे दो करेंगे। उसको करने के बाद हमारी बात आती है कुल पदों की संख्या। तो बाबू मेरे कुल पदों की संख्या बासठ है। चलिए हम लिखते हैं। प्रथम पद हमारा कितना है, एक है। प्रथम पद हमारा एक है, गुणे हमारा बासठ मीन्स अंतिम पद आप देख रहे हैं बासठ है, बटे आप दो करेंगे, गुणे करेंगे बासठ, गुणे करेंगे बासठ। क्यों? क्योंकि कुल पदों की संख्या यहाँ पूछ रहा है। फार्मूला हमारा कह रहा है कि प्रथम पद बटे अंतिम पद बटे दो गुणे कुल पदों की संख्या, प्रथम पद गुणे अंतिम पद बटे दो गुणे कुल पदों की संख्या, यही आपसे कह रहा है। ठीक, अभी अभी हमने कहा कि आप सीधे सीधे इसे काट दीजिए, दो एक के दो और दो तिहाई छः, दो एक के दो, इकतीस दूना बासठ। अब बासठ एक तिरसठ, बासठ एक तिरसठ गुणे इकतीस, तिरसठ गुणे इकतीस जब आप करेंगे, तिरसठ गुणे इकतीस। अच्छा, अगर इसे आप कुछ सरल तरीके से लिखना चाहें तो क्या नहीं लिख सकते हैं? आप बताएं, क्या इसे आप थोड़ा सा सरल तरीके से लिखना चाहें तो क्या आप नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। ठीक, अब कैसे आप इसे लिखेंगे चलिए हम आपको बताते हैं। जैसे अगर बात करें हम, अगर आप लिखना चाहें तो सीधे सीधे आप लिखिए कि तिरसठ, तिरसठ गुणे तीस प्लस एक, इसे आप ब्रैकेट में कर दीजिए। तिरसठ गुणे तीस और प्लस एक जब आप करेंगे तो भैया मेरे तिरसठ गुणे तीस जब आप करेंगे तो सीधा सीधा आपका निकल कर आ रहा है, तिरसठ गुणे तीस जब आप कर रहे हैं तो सीधा आपका निकल कर आ रहा है कि 1890। कितना आ रहा है? 1890 निकल कर आ रहा है, सिर्फ तिरसठ गुणे तिरसठ गुणे तीस, अट्ठारह सौ, यहाँ लिखिए आप, बराबर अट्ठारह सौ नब्बे, अट्ठारह सौ नब्बे निकल कर आ रहा है। लेकिन अभी हमारी बात फंसी है कि तिरसठ गुणे एक हम क्यों नहीं किए। अभी तो हमारा गुणा सिर्फ तीस में हुआ है, लेकिन अभी हम एक में गुणा नहीं किए हैं, इसलिए यहाँ आप प्लस करेंगे, यहाँ तिरसठ कर देंगे। जब आप इसे जोड़ेंगे अठारह सौ नब्बे प्लस तिरसठ, तो आपका सीधे सीधे निकल कर आएगा उन्नीस सौ तिरपन, अट्ठा, हाँ, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन आपका निकल कर आ रहा है और लास्ट आंसर हमारा यही निकल कर आया है। अच्छा, आपके मन में ये आ रहा होगा कि क्या हम तिरसठ को इस रूप में नहीं लिख सकते हैं? तो बिल्कुल आप लिख सकते हैं। आप यहाँ लिख सकते हैं कि साठ प्लस तीन, साठ प्लस तीन, तो जो फॉर्म आप यहाँ किए हैं आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं और गुणा करने पर जो आंसर हमारा यहाँ निकल कर आया है उसी तरह ये भी फिर से निकल कर दोबारा आएगा। ठीक, लेकिन हम अब दूसरा तरीका आपको नहीं बताएंगे। अगर ये आपको नहीं समझ में आ रहा है तो सीधे सीधे आप ऐसे ही गुणा कर लीजिए, आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। अगर इसमें कंफ्यूजन है, ये थोड़ा सा आसान तरीका है, हमने आपको बताने का प्रयास किया है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। जैसे दोस्तों एक चीज़ आप जानिएगा कि आपको बहुत मेहनत से हम बता रहे हैं, एक वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए अब बात करते हैं हम कि 30 के प्रथम 40, अब यही से आपको फंसाया जाएगा। 30 के प्रथम 40 गुणजों का योग, 30, 30 के प्रथम, प्रथम 40 गुणजों, गुणजों, गुणजों का योग। देखिए फिर सवाल आ गया, 30 के प्रथम 40 गुणजों का योग क्या होगा। है, आ, एक चीज आप जानिएगा कि जो मतलब इसका है, अभी अभी हमने कहा कि प्रथम 40 के सभी समधन पूर्णांकों का योग, तो उसका मतलब ये भी है कि 30 के प्रथम 40 गुणज, मीन्स सॉरी तीसरी या तीन आप करिएगा, क्षमा चाहते हैं, ती, तीस करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, दिक्कत होगी आपको, बट तीस का भी निकल सकता है, ऐसा नहीं है। अगर बात तीस की ही आ गई थी तो हम उसको भी बताएंगे, लेकिन आगे बताएंगे। ठीक, देखिए हम बताते हैं तीन के, तीन को हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप छोटा समझ जाएंगे तो जाहिर सी बात है बड़े को आप जरूर कर ले जाएंगे। ठीक, बेसिक आपका क्लियर होना चाहिए। जैसे बात आती है कि तीन के प्रथम चालीस गुणजों का योग क्या होगा, तो भैया मेरे आप क्या करेंगे, तीन के आप चालीस बार गुणा करेंगे, क्योंकि गुणजों का योग कह रहा है तो आपको वही करना है। आप सीधे सीधे यहाँ कर लीजिए, तीन धन छः, तीन दूनी छः, यहाँ आप नौ करेंगे, फिर बारह, डॉट डॉट कहाँ तक करेंगे, आप करते हुए चले जाएंगे कि तीन चौक बारह, एक सौ बीस तक। अच्छा, एक सौ बीस हमने क्यों लिखा, क्योंकि जब हम अनवरत इसे जोड़ रहे हैं, चालीस बार हम जोड़ते हुए आएंगे, तो भैया मेरे जब हम चालीस बार जोड़ते हुए आएंगे, चाहे आप जोड़िए चाहे गुणा करिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप जोड़ेंगे तब भी वही बात होगी, तीन, तीन के बाद दो जोड़ेंगे, तीन गुणे दो करेंगे, और जब तीन में तीन जोड़ेंगे तब भी वही बात होगी। ठीक, तो तीन दूनी छः, तीन तिरिक्का नौ, तीन चौक बारह, ऐसे भी आप कर सकते हैं चालीस बार तक। और तीन प्लस तीन, जब इसमें हम तीन जोड़े तो तीन दूनी छः, तीन त्रिक्का नौ, इस तरह से भी आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ आप सीधे सीधे गुणा भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, बट ऐसे रहने दीजिए, वो भी ठीक है। ठीक, चलिए अब बात आती है कि ये तो संख्याएं हमारी प्राप्त हो गई। ठीक, क्या अब ये उसी फॉर्म में नहीं हो गया जो पहले वाला था? समस्या तो हमारी यहीं तक थी, समस्या हमारी यहीं तक थी। अब ये तो पहले की तरह हो गया, आसान हो गया। अब सवाल उठता है कि इसे करेंगे कैसे, तो हमने फार्मूला यहाँ लिखा है कि प्रथम पद, भैया मेरे प्रथम पद प्लस अंतिम पद, तो यहाँ प्रथम पद हमारा तीन है और प्लस हमारा है अंतिम पद हमारा है एक सौ बीस, अंतिम पद हमारा एक सौ बीस है, बटे आप करेंगे यहाँ दो है, और बटे करने के बाद कुल पदों की संख्या अगर हम आपसे पूछें तो भैया मेरे कुल पदों की संख्या आपको निकालने के लिए कुछ नहीं करना होगा। कुल पदों की संख्या हमारी चालीस दी हुई है, ऐसा आप कदापि नहीं करेंगे कि बीस हम लिख दें, क्योंकि हमने ये बीस लिखा है, गुणजों की संख्या अगर है तो ये टोटल गुणजों की संख्या एक सौ बीस तक हमने लिखा है। लेकिन अगर आपसे पदों की संख्या कह रहा है तो भैया मेरे पदों की संख्या हमारी चालीस ही लिखी जाएगी। ठीक, इसे आप ध्यान देंगे, क्यों ये हमारा विस्तार रूप है, ये हमारा शॉर्ट फॉर्म है, यही इन दोनों में अंतर है। ठीक, चलिए अभी आप यहाँ चालीस लिखिए, क्या आप इसे समझ गए? 40 हम क्यों लिख रहे हैं? आपके मन में आ रहा होगा कि सर आप 120 क्यों नहीं लिख रहे हैं। अभी हमने आपसे कहा कि भैया मेरे, हम 40 इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि तीन के प्रथम 40 गुणज यहाँ पूछा है। अगर हम इसे नहीं लिखेंगे तो क्या हम इस, इस नियम तक, इस रूल तक पहुँच पाएंगे? बिल्कुल नहीं पहुँच पाएंगे। क्यों नहीं पहुँच पाएंगे? क्योंकि अगर आप इसके विस्तृत रूप को नहीं जानेंगे तो आप इसके माध्यम से यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। ठीक, यही तो हम आपसे कहना चाह रहे हैं कि अगर अंतिम पद आपसे पूछ रहा है तो भैया मेरे सॉरी, अगर आप कुल पदों की संख्या यहाँ पूछ रहा है तो कुल पदों की संख्या में आप सिर्फ 40 लिखेंगे, ना कि 120 लिखेंगे। ठीक, लेकिन अब बात आती है कि अंतिम पद सर आपने 120 लिखा है तो अंतिम पद तो हमारा यही होगा, गुणजों की पूरी संख्या, लास्ट वाली संख्या, अंतिम पद हमारा यही तो होगा। चलिए इसे आप समझ गए। देखिए अब बात करते हैं इसे हम हल कैसे करेंगे। ठीक, इसे हम हल कैसे करेंगे तो आप कुछ नहीं करेंगे, यहाँ दो से काट देंगे सीधे सीधे। यहाँ 20 हुआ, 20 होने के बाद जब आप 120 को 3 में जोड़ेंगे तो 123 होता है, 123 गुणे 20 करेंगे। ठीक, 123 गुणे 20, आप जीरो को छोड़ दीजिए, सीधे पहले दो से गुणा करिए, दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो एक के दो, आप यहाँ लास्ट में जीरो एक रख दीजिए, यही आपका निकल कर लास्ट आंसर आया है। ठीक, तो 2460 इनके गुण प्रथम 40 के प्रथम तीन के प्रथम 40 गुणजों की संख्या आपके निकल कर आई है 2460। अच्छा, इस पे हम एक क्वेश्चन और आपको कराएंगे, बाकी अगले टॉपिक पर हम आएंगे। ठीक, देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अगर आपसे कहा जा रहा है कि प्रथम 12 के प्रथम 15 गुणज, 12 के, 12 के प्रथम 15 गुणज, 12 के प्रथम 15 गुणज के योग क्या होंगे। ठीक, 12 के प्रथम 15 गुणज के योग, के योग यही आपसे कह रहा है, 12 के प्रथम 15 गुणज। देखिए आपने अभी जो हमने पहला क्वेश्चन आपको बताया, इसके पहले वाला आप बहुत अच्छी तरह से समझें, वही नियम हमारा इसमें भी लगेगा कि आप 12 का गुणा लगातार 15 तक करते हुए जाएंगे। ठीक, चलिए देखिए आप यहाँ 12 लिखिए प्लस 24 प्लस बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस प्लस बारह चौक अड़तालीस डॉट डॉट। आप जब 12 का 15 में गुणा करते हैं तो आपका निकल कर आता है बारह पचासी डॉट डॉट एक सौ अस्सी निकल कर आता है। बारह पचासी, बारह एक के बारह छः अठारह, एक सौ अस्सी निकल कर आ रहा है। अब आप बताएंगे क्या हमारा जो अभी अभी हम बताए क्या उसी रूप पर ये क्वेश्चन नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ है। ठीक, देखिए प्रथम पद प्लस अंतिम पद, हमारा इसमें प्रथम पद क्या निकल कर आया, प्रथम पद हमारा निकल कर आया है कि प्रथम पद हमारा बारह और अंतिम पद हमारा क्या निकल कर आया, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी। ठीक, प्रथम पद हमारा बारह निकल कर आया और अंतिम पद हमारा एक सौ अस्सी निकल कर आया, बटे आप करेंगे दो, बटे आप दो करेंगे और गुणे करेंगे। अब देखिए कुल पदों की संख्या वाली बात फिर फंसी है, तो आप कुल पदों की संख्या में आप सिर्फ पंद्रह लिखेंगे। हमने आपको बहुत अच्छी तरह से इसके पहले वाले क्वेश्चन में बताया है। देखिए आप यहाँ पंद्रह लिखिए, अब कुछ नहीं करना है, आप इन दोनों, जब ये नहीं कट रहा है तो आप इन दोनों को जोड़ लीजिए, अस्सी दस नब्बे दो बानवे, एक सौ बानवे बटे दो गुणे पंद्रह। इसे आप जब जोड़ लिए तो इसे आप सीधे काट दीजिए, दो नौ अठारह, दो छः बारह, छियानवे गुणे पंद्रह, छियानवे गुणे पंद्रह। जब आप छियानवे गुणे पंद्रह करते हैं तो आपका निकल कर आता है कि छः पंचे तीस, चौदह सौ चालीस निकल कर आता है। ठीक, चौदह सौ चालीस आपका लास्ट आंसर, चौदह सौ चालीस, यही आपका लास्ट आंसर निकल कर आता है। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा वीडियो। अगर आपको कहीं भी कोई समस्या होती है तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा, हम आपके हर कमेंट के रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। थैंक्स, धन्यवाद।